आज मैं बिहार के वैसे विद्यार्थी जो स्नातक पास कर गए हैं उनके लिए एक नया नोटिफिकेशन लेकर के मैं आया हूं। बहुत दिन से इंतज़ार चल रहा था आप लोगों का और इंतज़ार की घड़ियां खत्म हो, होने वाली है। विज्ञापन भी निकलने के लिए चंद दिन बाकी है। विज्ञापन निकलने के पहले मैं आप लोगों के लिए बिहार दरोगा प्रतियोगिता परीक्षा जो 2023 में संचालित होगी उसके लिए क्या-क्या शर्त है उसको मैं लेकर के आया हूं। तो सबसे पहले है नोटिफिकेशन में पात्रता क्या है। तो पात्रता तीन चीज पर हमेशा ध्यान रखना चाहिए, एज, क्वालिफिकेशन और अंतिम उम्र सीमा। तो क्वालिफिकेशन बिहार दरोगा के लिए प्रारंभ से ही स्नातक उत्तीर्ण रखा गया है। तो जो विद्यार्थी स्नातक की डिग्री ले चुके हैं और जो परीक्षा देने वाले हैं वे भी इस परीक्षा में शामिल हो सकते हैं। तो आइए इस पर विशेष चर्चा मैं आप लोगों के बीच कर रहा हूं। मैं अपना शेयर अनुभव को आप लोगों के बीच शेयर करना चाहता हूं। बिहार दरोगा 2023 में जो आने वाली है उसके लिए सबसे पहला मोस्ट पात्रता है क्वालिफिकेशन, कि कितना क्वालिफिकेशन बिहार दरोगा के लिए होता है। तो सबसे पहले क्वालिफिकेशन यहाँ देखिए बीए दिया गया है, स्नातक, स्नातक पास विद्यार्थी ही इसको भर पाएंगे। दूसरा है एज, एज है 21 वर्ष से 37 वर्ष और वेतन है इसका 6 से 6 लेवल है और 35,400 है। इस पर अन्य सुविधाएं जो है डीए होता है, हाउस रेंट होता है, मेडिकल होता है, अन्य जो अलाउंस हैं वो इसमें जुट जाएंगे। और इसके लिए एक और है कि लंबाई जो है आपका 165 सेंटीमीटर, 165 सीएम रहना चाहिए। 165 सीएम से सेंटीमीटर से अगर किसी विद्यार्थी का लंबाई एक सेंटीमीटर भी कम हो जाएगा तो वे इस बहाली के लिए पात्र नहीं है। अब आइए इस बहाली का चयन प्रक्रिया, सिलेक्शन, सिलेक्शन कैसे होगी उस पर चर्चा करेंगे। सिलेक्शन जो इसका है तीन चरणों में होती है। पहला है पीटी, दूसरा मेंस और दूसरा तीसरा है फिजिकल। तो पहले हम फिजिकल मेंस और पीटी, ये तीनों प्रक्रिया है। इस प्रक्रिया के में मैं आप लोगों के लिए पहले पीटी को लेकर के आया हूँ। पीटी प्रीलिम्स फर्स्ट परीक्षा, तो फर्स्ट परीक्षा जो है सौ क्वेश्चन रहते हैं, सौ, सौ क्वेश्चंस। और ये सौ क्वेश्चन जो है किस किस विषय से रहते हैं, कितना प्रश्न रहते हैं, उस सारी बातों को मैं आप लोगों के बीच लेकर के आया हूं। अब यहां देखिए, हिस्ट्री से पंद्रह से बीस क्वेश्चन पूछता है, उसके बाद है ज्योग्राफी से दस से बारह क्वेश्चन पूछता है, पॉलिटी यानी संविधान से दस से बारह क्वेश्चन, इकोनॉमिक्स से आठ से दस क्वेश्चन, साइंस से पंद्रह से बीस क्वेश्चन। अब यहां देखिए, ये टोटल को अगर जोड़ा जाए, पंद्रह दस पच्चीस दस पैंतीस, पैंतीस आठ तैतालीस और पंद्रह, तैतालीस पंद्रह या बीस, बीस बीस चालीस, चालीस बीस साठ, बीस बीस चालीस, बीस बीस चालीस, चालीस बीस साठ, बारह दूनी चौबीस, चौबीस दस छत्तीस। उसके बाद है मैथ से पांच से सात क्वेश्चन में रहता है। तो इन सारे प्रश्नों को अगर मिलाया जाए तो एक सौ क्वेश्चन का एक प्रश्न पत्र रहेगा, जिसमें करंट अफेयर्स पंद्रह से बीस प्रश्न, मैथ पांच से सात प्रश्न, साइंस पंद्रह से बीस प्रश्न। तो ये सौ नंबर का जो प्रश्न पत्र पूछेगा, इसमें आपको अस्सी परसेंट मार्क्स लाना है। अस्सी परसेंट मार्क्स लाइएगा तो आपका सिलेक्शन निश्चित है। ये दो सिलेक्शन पीटी के लिए हुआ। अब पीटी में जो सिलेक्शन होगा वो सीट का दस गुना, संख्या का दस गुना। उसके बाद मेंस के लिए आइए, तो मेंस के लिए यही सिलेबस है, इसमें भी सौ प्रश्न, सौ क्वेश्चंस रहेंगे। हिस्ट्री से पंद्रह से बीस, ज्योग्राफी से दस से बारह, पॉलिटी से बारह से चौदह, इकोनॉमिक्स से दस से बारह, साइंस से पंद्रह से बीस, मैथ से दस, रीजनिंग से दस। तो मेंस का जो प्रारूप है उसमें देखिए एक नया चीज ये जोड़ देता है, ये प्लस ये जोड़ देता है रीजनिंग। इस तरह से मेंस का प्रारूप में भी आपको 80% मार्क्स लाना है। 80% मार्क्स लाइएगा तो सिलेक्शन श्योर एंड 100%, चाहे वे किसी भी कैटेगरी के विद्यार्थी हों, जनरल के लिए, ओबीसी के लिए और ईडब्ल्यूएस के लिए, इनको तो निश्चित ही 80% मार्क्स लाना है। अगर 80% से 79 होगा तो वहां शक की दृष्टि हो जाएगा, होगा नहीं होगा, होगा नहीं होगा, लेकिन ऐसा नहीं, 80% मार्क्स लाना है। अब पीटी और मेंस के लिए क्या पढ़ना है उस पर नजर दौड़ाइए। तो पीटी और मेंस के लिए यहां बुक लिस्ट दिए हैं, बुक लिस्ट, बुक लिस्ट। जीएस के लिए लूसेंट, ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्ट ऑनलाइजर, और साइंस के लिए NCERT six to tenth plus Lucent. Current affairs के लिए एडुटेरिया, स्पीडी, प्रतियोगिता दर्पण, और मैथ के लिए आर एस अग्रवाल। इतना अगर बुक का अध्ययन कीजिएगा तो दरोगा में सिलेक्शन कोई नहीं रोकेगा, निश्चित होगी। इस तरह से मेंस में अगर चुने जाइएगा तो तीसरा जो आपका है, यहां तीसरा जो है आपका पेट, फिजिकल एंट्रेंस टेस्ट, इसके लिए आइएगा तो इसमें जो है इसका सीट का संख्या का तीन गुना इसमें आएगा। इसका रिजल्ट जो है संख्या का तीन गुना चुने जाइएगा। उसके बाद आप फिजिकल के लिए आइएगा तो फिजिकल के लिए रनिंग है, दौड़ 1600 मीटर का, साढ़े छह मिनट, और लड़कियों के लिए है, महिलाओं के लिए है 1000 मीटर छह मिनट। उसी तरह से हाई जंप है लड़कों के लिए चार फीट और लड़की के लिए तीन फीट। लॉन्ग जंप है लड़का के लिए बारह फीट और लड़की के लिए नौ फीट। गोला फेंक शॉटपुट सोलह फीट लड़का के लिए और दस फीट लड़की के लिए। प्लस लड़कियों के लिए एक और ही अच्छी खबर रहता है, नियम जो बना है आरक्षण पैंतीस परसेंट गर्ल्स पद का पैंतीस परसेंट जो है गर्ल्स के लिए सीट आरक्षित है। इस तरह से bihardaroga का प्रारूप मैं बनाकर आप लोगों के बीच शेयर किया। इसी को मद्देनजर रखते हुए आप लोग तैयारी करें और तैयारी करते कीजिए। रिजल्ट तो मेहनत पर डिपेंड करता है कि आप कितना मेहनत कर रहे हैं। तो आज का प्रोग्राम मेरा आप लोगों को दरोगा भर्ती परीक्षा पर जो अपना अनुभव शेयर करना था वो मैं कर चुका हूं। दरोगा की बहाली जो है अप्रैल के फर्स्ट वीक और सेकंड वीक में आ जाएगा, इसलिए आप लोग तैयारी में लगिए इस प्रारूप के अंतर्गत। इस प्रारूप को आधार मान करके बुक लिस्ट भी दिया गया है, क्या-क्या योग्यता है, क्या-क्या पात्रता है, कैसे सिलेक्शन होगा, सारा चीज मैंने आप लोगों को शेयर किया। इसको आप अपने क्लासमेट में अग्रसारित करें और शेयर कमेंट करना ना भूलें। और सब मिले मौका तो सब्सक्राइब कीजिए। आगे के वीडियो में मैं इसका मटेरियल लेकर के आऊँ, आऊँगा। धन्यवाद।